सो, आज के क्लास में हम लोग कुछ और सेल ऑर्गेनल्स का चर्चा करेंगे। इसके पहले भी जो है हम लोगों ने कुछ सेल ऑर्गेनल्स के बारे में स्टडी किया हुआ है और सेल के बारे में बहुत सारे टॉपिक कवर किए हुए हैं। सो, आज का जो फ़र्स्ट टॉपिक है वो है राइबोसोम। जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख रहे हो देख सकते हो इसका पिक्चर भी मैंने प्रोवाइड किया हुआ है। यहाँ पर जो है आप लोग जो लैमली देख रहे हैं उसके ऊपर बहुत सारे आप लोगों को जो है डॉट लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है। तो यहाँ पे जो डॉट लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है ना वही एक्चुअली जो है राइबोसोम्स है ठीक है? तो उन्हीं राइबोसोम्स के बारे में हम लोग स्टडी कर देंगे। देखो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट या फिर जब भी हमारे दिमाग में राइबोसोम्स का नाम आता है वो एक ही उसके बारे में हमें डिटेल से याद आता है और वो है कि यहाँ पर प्रोटीन सिंथेसिस होता है यानी कि यहाँ पर प्रोटीन बनता है ठीक है? तो चलो राइबोसोम्स के बारे में कुछ और भी चीज़ें मैं आपको बता दूँ कि देखो ये जो राइबोसोम्स होता है, जो कि साइटोप्लाज्मिक राइबोसोम्स के भी नाम से जाना जाता है, क्यों? क्योंकि ये जो है साइटोप्लाज्म के अंदर में होता है, ठीक है? आप लोग जानते हो कि रफ इंडोप्लाज्मिक जो रेटिकुलम होता है उसके सरफेस पर पाया जाता है, इसके अलावा जो है माइटोकॉन्ड्रिया होता है उसके अंदर में भी पाया जाता है। तो कुल मिलाकर के बात बोले तो ये जो है साइटोप्लाज्मिक राइबोसोम्स इसलिए कहलाता है क्योंकि ये साइटोप्लाज्म के अंदर में होता है। अब यहाँ पे क्या होता है, इस राइबोसोम्स के अंदर में एक्चुअली न्यूक्लियस जो होता है उसके अंदर में तो आप लोग जानते हो कि जो भी जेनेटिक कोड होता है वो मौजूद होता है। तो न्यूक्लियस के अंदर में जो डीएनए होता है उसमें जो कोड होता है प्रोटीन को लेकर के किस प्रकार के प्रोटीन का आवश्यकता है, कैसे वो बनेगा, तो न्यूक्लियर डीएनए के द्वारा कोडेड जो भी एंजाइम्स होते हैं यानी कि प्रोटीन होते हैं, एंजाइम क्या होता है वो तो प्रोटीन ही होते हैं ना, तो न्यूक्लियर डीएनए के द्वारा कोडेड जितने भी एंजाइम या फिर स्ट्रक्चरल या फिर फंक्शनल प्रोटीन्स होते हैं वो सभी के सभी कहाँ बनते हैं, तो वो सभी बनते हैं साइटोप्लाज्मिक राइबोसोम्स के अंदर में, ठीक है। हाँ, अगर बात करते हैं तो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर में जो राइबोसोम्स होता है जिसको हम माइटोकॉन्ड्रियल राइबोसोम्स बोल सकते हैं, तो वो भी अपना खुद का जो है, चूंकि उसका डीएनए अलग होता है, उसका जो है राइबोसोम्स स्पेशल पाया जाता है, तो वो अपना प्रोटीन अलग से बनाते हैं, ठीक है। बट बात करेंगे अगर साइटोप्लाज्मिक राइबोसोम्स का, तो ये जो है सेल के अंदर में जो भी स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल प्रोटीन्स होते हैं उन सबको बनाने का काम साइटोप्लाज्मिक राइबोसोम्स ही करता है। एक्चुअली जो डीएनए कोड होता है, ठीक है, न्यूक्लियस के अंदर में, तो उस डीएनए कोड को जो है एक मैसेंजर जिसका कि नाम है आरएनए या फिर कह सकते हैं एमआरएनए मॉलिक्यूल्स, तो उनमें वो जो है ट्रांसक्रिप्ट होता है। ट्रांसक्रिप्ट कहने का मतलब ये हुआ कि उसमें कॉपी होता है, ठीक है। न्यूक्लियस का जो क्रोमोसोम्स होता है उसके आरएनए में वो ट्रांसफर होता है जो कोड है वो, और फिर उसी के सहायता से राइबोसोम जो है अपना प्रोटीन बनाता है। उम्मीद कर रहा हूँ कि ये बातें समझ में आ गई। एक बार सिंपल भाषा में बता देता हूँ कि न्यूक्लियस का जो क्रोमोसोम्स होता है उसके अंदर में एक मैसेंजर पाया जाता है जिसको बोलते हैं आरएनए या फिर एमआरएनए। तो उसी एमआरएनए में क्या होता है कि क्रोमोसोम्स के अंदर में जो डीएनए है उसका जो कोड है उस कोड को कॉपी किया जाता है, ट्रांसक्रिप्ट किया जाता है और फिर उसी कोड के ज़रिए राइबोसोम्स प्रोटीन को सिंथेसाइज करता है, ठीक है। तो अब देखते हैं इसका फ़ंक्शन क्या है। हालाँकि मैंने सबसे पहले ही फ़ंक्शन ही बताया था, ठीक है। तो देखो इसका जो मेन फ़ंक्शन है वो है प्रोटीन को सिंथेसिस करना, लेकिन इसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो देखो ध्यान दो कि ये जो प्रोटीन का सिंथेसिस है ये जब राइबोसोम्स हो जाता है तो उसको ट्रांसपोर्ट किया जाता है इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में और वहाँ पर जो है टेम्पोरली वो स्टोर भी रह सकता है और फिर उसमें इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में जो इरेगुलर शेप्ड नलियाँ होती है उनके सहायता से जो उसको एक पार्ट से सेल के दूसरे पार्ट तक ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। तो सिंपल सा स्ट्रक्चर है, सर्कुलर, सर्कुलर मतलब सॉरी स्फेरिकल स्ट्रक्चर हो गया, डॉट लाइक स्ट्रक्चर बोल सकते हैं हम लोग। और इसका काम क्या होता है, इसका काम होता है प्रोटीन सिंथेसिस करना। यही दो तो फैक्ट आप लोग को ध्यान रखना है। एक फैक्ट और भी ध्यान रखो कि इसका डिस्कवरी किसने किया था, तो राइबोसोम्स का डिस्कवरी जो है वो किया था पैलेड ने। और पैलेड का पूरा नाम अगर आपसे पूछा जाएगा तो आप लोग बताएँगे जॉर्ज एमिल पैलेड। चलो मैं यहाँ पे जो है उसका टाइप भी कर देता हूँ, एक मिनट वेट करो। तो अगर पूरा नाम अगर आपसे पूछा जाएगा इनका तो पूरा नाम इसका हो जाएगा, एक सेकेंड, चलो यहाँ पर मैं टाइप कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो इसका इनका जो है पूरा नाम हो जाएगा जिसने कि राइबोसोम्स का डिस्कवरी किया था, इनका पूरा नाम हो जाएगा आपका George G E O R G E G E हो गया George Emil Palade, P A sorry A L A D E, ठीक है। तो जॉर्ज एमिल पैलेड आप लोग जो है नाम याद रखेंगे। ये कौन है, तो ये जो है डिस्कवरी किए हुए थे राइबोसोम्स का। उम्मीद करता हूँ कि ये बातें आप लोगों को समझ में आ गया। चलिए अब हम लोग आगे देखेंगे। सो अगला हमारा जो है, एक सेकेंड, किसने क्या बोला, सर जी कब किए थे, तो ये जो है 1950 के दशक में किए थे। एग्जैक्ट तो मैं सन नहीं बता पाऊँगा कि किस साल उन्नीस सौ उनचास में कि 50 में या इक्यावन में बावन में, बट किताबों में जो है देखने को यही मिलता है कि 1950 का जो दशक था उसी में इन्होंने डिस्कवर किया था। तो हम लोग बोल सकते हैं कि 1950s में। चलो मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ 1950s, ठीक है। तो 1950s में जो है इन्होंने डिस्कवरी किया हुआ था राइबोसोम्स का, ठीक है। तो ये दो फैक्ट्स आप लोगों को ध्यान रखना है। चलिए अब हम लोग अगला टॉपिक कवर करते हैं। सो अगला हमारा जो है, एक मिनट एक मिनट, चलो तो अगला जो, अच्छा ये हट नहीं रहा, चलो तो अगला जो हमारा सेल ऑर्गेनेल है, उसका नाम है प्लास्टिड। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं प्लास्टिड के बारे में और स्टडी करते हैं। देखो प्लास्टिड का वैसे तो आप लोग स्ट्रक्चर देख रहे हो, यहाँ पर जो है मैंने प्लास्टिड का स्ट्रक्चर दिखाया हुआ है, जो कि एक चॉकलेट के जैसा या फिर जो है बोल सकते हो कि ये रॉड शेप्ड आप लोगों को दिख रहा है, जो कि डबल मेम्ब्रेन से घिरा हुआ है। यहाँ पर देख सकते हो आप लोग की दो मेम्ब्रेन है, एक तो तुम्हारा ये वाला मेम्ब्रेन होगा जिसको मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, ठीक है, और इसके ऊपर एक और मेम्ब्रेन है, तो ये डबल मेम्ब्रेन बाउंडेड एक सेल ऑर्गेनेल है, ठीक है। इसके बारे में चलो मैं एक एक करके बताता हूँ। देखो सबसे पहली बात तो ये है कि ये डबल मेम्ब्रेनस डिस्कोइडल स्ट्रक्चर होता है। डिस्कोइडल मतलब कि डिस्क के जैसा जो है ये स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। और ये सिर्फ और सिर्फ प्लांट में ही पाया जाता है, ये एनिमल में नहीं पाया जाता है। डिस्कोइडल स्ट्रक्चर के अलावा अगर बात करें तो ये जो है आपका दूसरे भी शेप का हो सकता है, जैसे कि एल-, एल्गी में अगर बात करेंगे तो इसके जो बहुत सारे वेरिएबल शेप पाए जाते हैं, बट प्लांट सेल में बात करेंगे तो ये जो आपका रोम्बिक शेप होता है, रोम्बिक शेप मतलब कि आपका जो है, आ, कुछ इस प्रकार से जो है आपका रोम्बस तो जानते हो ना, तो रोम्बस के शेप का और साथ साथ जो है थ्री डी में सर राइबोसोम किसमें पाया जाता है। राइबोसोम आपका जो है प्लांट और जो आपका एनिमल है दोनों में ही पाया जाता है, ठीक है। जो यूकैरियोटिक सेल होते हैं उसमें आपका पाया जाता है राइबोसोम, ठीक है। हालाँकि कुछ प्रोकैरियोट जो होते हैं उनमें भी ये पाया जाता है, बट वो जो राइबोसोम्स होता है वो आपका जो है काफी सिंपल होता है। एक्चुअली ये दो टाइप का होता है, तो ये जो है मतलब कि दोनों ही जितने भी सेल्स होते हैं उन सब में तो पाया जाता है, बट जो यूकैरियोटिक सेल होते हैं उसमें ये अलग होता है, यानी कि डेवलप्ड होता है। और जो ये बात करेंगे हम लोग प्रोकैरियोटिक में तो उसमें जो है डेवलप नहीं होता है, यानी कि जो इसका दो प्रकार होता है, एक जो है आपका यूकैरियोटिक में, दूसरा जो है आपका प्रोकैरियोटिक में पाया जाता है। सो नेक्स्ट है, मैंने बताया इसके शेप के बारे में कि इसका शेप जो होता है वो रोम्बिक होता है और डिस्कोइडल होता है प्लांट सेल के अंदर में। बट बात करेंगे एल्गी में तो ये जो है आपका वेरी करता है, हो सकता है कि ये यू शेप्ड हो, ये भी हो सकता है कि ये स्पाइरल हो, या फिर हो सकता है कि ये जो है क्वाइल्ड हो, रिबन के शेप का हो सकता है, ठीक है। तो ये चीजें आप लोग ध्यान रखना है। चलो मैं वो भी आप लोगों को जो है बता ही दूँ, हालाँकि एट क्लास में तो मुझे नहीं लगता है कि पढ़ना है। एक होता है आपका सेवेंटी एस, ठीक है, और एक होता है आपका एटी एस। तो ये दो प्रकार का राइबोसोम होता है, ठीक है, एटी एस और सेवेंटी एस। तो ये, ये जो आपका सेवेंटी एस होता है ये आपका प्रोकैरियोटिक सेल में पाया जाएगा, जबकि एटी एस जो होता है ये आपका पाया जाएगा प्रोकैरियोटिक सॉरी यूकैरियोटिक सेल में, ठीक है। तो यही मैं दो टाइप बता रहा था राइबोसोम का, ठीक है। अब आपके क्वेश्चन का तो समझ में आ गया ना आंसर। अभी मैं प्लास्टिड समझाया था वो भी आप लोगों को उम्मीद करता हूँ कि समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब मैं हम अब जो है हम लोग प्लास्टिड के आ, मतलब कि टाइप्स के बारे में जानते हैं on the basis of presence of different types of pigment. तो अलग-अलग प्रकार के जो पिगमेंट होते हैं उनके उपस्थिति के आधार पर ये जो प्लास्टिड होता है वो तीन प्रकार का होता है। पहला है ल्यूकोप्लास्ट, दूसरा है क्रोमोप्लास्ट और तीसरा है क्लोरोप्लास्ट। तो ये तीन प्रकार के प्लास्टिड होते हैं। देखो, जैसा कि नाम से ही देख सकते हो, ल्यूको का मतलब हो गया आपका जो है व्हाइट, ठीक है? तो ये जो आपका एक ऐसा प्लास्टिड होता है जो कि व्हाइट कलर होता है और क्रोमोप्लास्ट मतलब हो गया आपका जो है क्रोमा का मतलब हो गया अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट कलर, ठीक है? तो ये जो है आपका रंग बिरंगा होता है, यानी कि हो सकता है रेड कलर का हो, ब्राउन कलर का हो, ये जो है आपका पिंक कलर का हो, ठीक है? तो अलग अलग जो कलर पाए जाते हैं ना फूल के अंदर में, जैसे गुलाबी कलर हो गया, ठीक है? तो वो क्यों है गुलाबी कलर का? क्योंकि उसमें जो है आपका क्रोमोप्लास्ट मौजूद है। अब वही बात करते हैं तीसरा जो प्लास्टिड होता है जिसका नाम है क्लोरोप्लास्ट, तो क्लोरो का मतलब ग्रीन हो गया। तो ये एक ऐसा प्लास्टिड होता है जो कि कलर में ग्रीन होता है, ठीक है? और ये जो है आपका aerial part of the plant में पाया जाता है। जबकि अगर बात करेंगे ल्यूकोप्लास्ट का, तो ल्यूकोप्लास्ट जो होता है वो आपका अंडरग्राउंड प्लास्ट पार्ट में पाया जाता है, जैसे कि आलू हो गया, ठीक है? तो जड़ें हो जाएँगी, तो उसके अंदर में ये ल्यूकोप्लास्ट पाया जाता है। और क्रोमोप्लास्ट पाया जाता है, ये जो है आपका अपर पार्ट यानी कि एरियल पार्ट में ही पाया जाता है, जैसे कि फ्लावर हो गया उस सब में पाया जाएगा। चलो किसी ने कुछ पूछा हुआ था, देख लेते हैं क्या बोला हुआ है उसने। सेवेंटी एस भी यूकैरियोटिक में पाया जाता है माइटोकॉन्ड्रिया में शायद। हाँ बिल्कुल ठीक है, एक सेकेंड, हाँ ठीक है। तो अब नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग। देखो मैं बता रहा था प्लास्टिड के बारे में कि प्लास्टिड जो है ये तीन प्रकार का होता है, ल्यूकोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट और क्लोरोप्लास्ट। अब ध्यान दो कि ये जो क्लोरोप्लास्ट है इन तीनों ही प्लास्टिड में मोस्ट इंपोर्टेंट है। क्यों? क्योंकि ये जो होता है प्लांट के अंदर में पाया जाने वाला एक ऐसा प्ला, प्लास्टिड होता है जिसके अंदर में कि फोटोसिंथेसिस का प्रक्रिया होता है और फोटोसिंथेसिस के ज़रिए ही पौधे अपना भोजन तैयार करते हैं और पौधे जब अपना भोजन तैयार करते हैं तो वो कुछ अपना यूज़ करते हैं और कुछ बचा कर रखते हैं और फिर उसी से हमें भी भोजन प्राप्त होता है। तो चूँकि पौधों के अंदर में क्लोरोप्लास्ट के अंदर में भोजन बन रहा है, फ़ूड तैयार हो रहा है, तो इसी वजह से उसको बोलते हैं हम लोग kitchen of the plant cell, ठीक है। तो ये प्लांट सेल का या फिर प्लांट का जो है ये किचन कहलाता है क्लोरोप्लास्ट। अब देखो क्लोरोप्लास्ट के अंदर में हम लोग कुछ भागों के बारे में यानी कि रीजन्स के बारे में स्टडी करेंगे। सो इसको देखो दो पार्ट्स में हम लोग डिवाइड करते हैं, एक है ग्राना, ठीक है, और दूसरा है आपका, एक सेकेंड, ये है ग्राना और दूसरा हो जाएगा आपका जो है एस्ट्रोमा। एक्चुअली एस्ट्रोमा तो इसी का भाग हो जाएगा, दूसरा जो भाग है उसको हम बोलते हैं, सॉरी एस्ट्रोमा ही बोलते हैं, सॉरी सॉरी मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहा था। ग्राना एक्चुअली एस्ट्रोमा के अंदर में होता है, उसको मैट्रिक्स बोल सकते हैं। हाँ, एस्ट्रोमा जो होता है इसका दूसरा नाम आपका जो है मैट्रिक्स हो जाएगा, ठीक है। चलो तो ये चीजें आप लोग ध्यान रखना। चलो अब बताता हूँ ग्राना क्या होता है, या उसको ग्रेना बोलते हैं। तो ग्रेना क्या होता है, देखो ये जो ग्रेना होता है वो आपका जो है लैमिनर सिस्टम होता है, यानी कि एक के ऊपर एक जो है आपके डिस्क लाइक स्ट्रक्चर जब जुड़ते हैं, और ये जो डिस्क लाइक स्ट्रक्चर का जो पाइल बन रहा है ये एक दूसरे से लैमिली के जरिए जो है आपका जुड़ा होता है और इस तरीके से लैमिलर सिस्टम बनता है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। अब आगे क्या बता रहा है कि ये जो आपका ग्रेना होता है ये आपका जो है एक्चुअली स्टेक होता है, जो कि आपका जो है एक के ऊपर एक लेयर वाइज लेयर बहुत सारे लैमिलर सिस्टम के जुड़ने की वजह से बनता है, ठीक है। और उन सबको बोलते हैं थाइलोक्वाइड। यानी कि देखो जिस तरीके से आप कैरम बोर्ड के कैरम बोर्ड जब खेलते हो तो गोटी को सजाते हो ना, एक आपका जो है यहाँ पर हो गया गोटी और उसके ऊपर जो है आपके एक के ऊपर एक बहुत सारे जो है इस प्रकार के गोटियां देखने को मिलते हैं। उसी प्रकार से जो है आपका इस तरीके से स्ट्रक्चर हो गया। तो ये जो गोटियों को एक के ऊपर एक सजाया गया है ना, यही आपका हो गया ग्राना, ठीक है। ये बहुत सारे जो आपका थाइलेकोइड का जो ग्रुप बन रहा है, एक जो आपका डिस्क लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है इसको बोलते हैं थाइलेकोइड, दूसरा इसके ऊपर यहाँ पर दिख रहा है इसको बोलते हैं थाइलेकोइड, इसके ऊपर जो दिख रहा है उसको बोलते हैं थाइलेकोइड, उसके ऊपर है वो भी थाइलेकोइड। तो थाइलेकोइड का जो ग्रुप बन रहा है उसको बोलते हैं हम लोग ग्रेनम, ठीक है। और ग्रेनम का जो है प्लूरल वही कहलाता है आपका ग्रेना, या फिर कह सकते हैं कि बहुत सारे ग्रेना के सॉरी ग्रेनम के मिलने से जो एक ग्रुप बनता है उसको बोलते हैं हम लोग ग्रेना। अब इसका काम क्या होता है, तो इसका काम ध्यान रखो कि यहाँ पर होता है लाइट रिएक्शन, फोटोसिंथेसिस का एक जो है आपका वो फ़ेज़ होता है। और ये जो ध्यान रखो कि लाइट रिएक्शन जो है इसमें लाइट का, सनलाइट का यूज किया जाता है, किसके जरिए, तो एक पिगमेंट के जरिए जिसका जो कि फोटोसिंथेटिक पिगमेंट होता है, उसका नाम है क्लोरोफिल, ठीक है। एक्चुअली बात करूं तो जितने भी ये थाइलेकोइड्स होते हैं ना, उसमें आपका जो है एक फोटोसिंथेटिक यूनिट पाया जाता है जिसका नाम है आपका क्वांटेजोम। तो ये जो क्वांटेजोम होता है इसी के अंदर में फोटोसिंथेसिस होता है, यानी कि लाइट रिएक्शन होता है। तो आपसे अगर, अगर कोई पूछता है कि थाइलेकोइड के अंदर में भी आपका लाइट रिएक्शन कहाँ होता है, तो वो होता है क्वांटेजोम के अंदर में, जो कि एक फोटोसिंथेटिक यूनिट है, ठीक है। और लाइट को कौन एब्जॉर्ब करता है, तो ध्यान रखो क्लोरोप्ला सॉरी क्लोरोफिल, जो कि क्लोरोप्लास्ट के अंदर में ग्रेना के ऊपर, ग्रेना कहने मतलब क्लोरोप्लास्ट सॉरी थाइलेकोइड के ऊपर मौजूद होता है, वही ट्रैप करता है और वो जो है ट्रांसफर करता है क्वांटेजोम्स को, और क्वांटेजोम के अंदर में आपका फोटोसिंथेसिस का लाइट रिएक्शन ऑकर होता है। अब हम लोग बात करने वाले हैं एस्ट्रोमा के बारे में, जिसको कि हम लोग बोलते हैं, चलो किसी ने कुछ पूछा हुआ है, फिर से एक बार फंक्शन बता दीजिए। ओके, मैंने फ़ंक्शन बोला था कि ग्रेना का मेन फ़ंक्शन होता है फोटोसिंथेसिस करवाना, यानी कि लाइट रिएक्शन, फोटोसिंथेसिस का जो लाइट रिएक्शन वाला फ़ेज़ होता है उसको कराना। अब ये कैसे होता है? तो ये जो ग्रेना होता है, इसका जो थाइलेकोइड वाला पार्ट है, डिस्क लाइक स्ट्रक्चर, उसके ऊपर में पाया जाता है एक फोटोसिंथेटिक यूनिट जिसका नाम है, फोटोसिंथेटिक पिगमेंट जिसका नाम है क्लोरोप्लास्ट, सॉरी क्लोरोफिल। ये जो क्लोरोफिल है ये क्या करता है कि सनलाइट को ट्रैप करता है और इसका यूज़ करता है लाइट रिएक्शन को करने के लिए। और लाइट रिएक्शन कहाँ होता है? तो लाइट रिएक्शन होता है क्वांटेजोम नाम के एक फोटोसिंथेटिक यूनिट होता है उसी के अंदर में। तो अब उम्मीद करता हूँ कि काम समझ में आ गया। अब चलो हम लोग बात करते हैं ये एस्ट्रोमा के बारे में। तो एस्ट्रोमा क्या है? तो देखो ये जो क्लोरोप्लास्ट होता है उसके अंदर में जो है एक ट्रांसपेरेंट फ्लूइड भरा रहता है, सबस्टांसेज रहते हैं, उसी को हम लोग बोलते हैं मैट्रिक्स या फिर बोलते हैं हम लोग एस्ट्रोमा, ठीक है। अब इसके अंदर में ही जो ग्रेना होता है वो धसा होता है, इम्बेडेड होता है। और ग्रेना के सॉरी ग्रे एक सेकंड रुक जाओ, आ, मैं बोल रहा हूँ कि ग्रेना के अलावा जो है बात करूँ तो उसके अंदर में लिपिड ड्रॉपलेट्स होता है, स्टार्च होता है, राइबोसोम्स भी होते हैं ये एस्ट्रोमा के अंदर में, मैट्रिक्स के अंदर में, ठीक है। तो ये दो सेल ऑर्गेनेल याद रखो, एक तो माइटोकॉन्ड्रिया और दूसरा है राइबोसोम्स, सॉरी राइबोसोम्स बोल रहा हूँ, प्लास्टिड क्लोरोप्लास्ट, जिसके अंदर में कि राइबोसोम्स पाया जाता है, ठीक है। अब देखते हैं कि एस्ट्रोमा के अंदर में क्या होता है। तो एस्ट्रोमा के अंदर में जो है फोटोसिंथेसिस का सेकंड फ़ेज़ जिसका नाम है डार्क रिएक्शन वो होता है। इसके अलावा जो है एस्ट्रोमा फोटो सॉरी ये जो है आपका राइबोसोम्स चूंकि इसमें उपस्थित है तो इस वजह से जो है ये प्रोटीन को भी बनाने में हेल्प करता है, यानी प्रो, प्रोटीन सिंथेसिस का भी यहाँ पर एस्ट्रोमा के अंदर मैट्रिक्स के अंदर में काम होता है, ठीक है। तो यही सब फैक्ट्स थे और इस तरीके से अब जो है हम लोग लगभग लगभग कंप्लीट कर चुके हैं। एक लास्ट टॉपिक रह गया है वैक्यूल, वैक्यूल को पढ़ेंगे और उसके बाद से जो है सेल वाला चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। देखो से ये जो वैक्यूल है वो क्या होता है, देखो वैक्यूल जो है वो एक आ, सिंगल सेल मेम्ब्रेन से बाउंडेड एक रीजन होता है, एक जो है पाउच लाइक स्ट्रक्चर होता है जो कि साइटोप्लाज्म के अंदर में अपने मतलब अंदर में वाटर और दूसरे सबस्टांसेस को बाउंड करके रखता है, ठीक है। अब ध्यान रखो कि अभी मैंने जो बोला हुआ है कि वैक्यूल जो होता है वो सिंगल मेम्ब्रेन से बाउंडेड एक सेल ऑर्गेनेल होता है, तो उस सेल मेम्ब्रेन को हम लोग बोलते हैं, सॉरी सेल मेम्ब्रेन बोल रहा हूँ सॉरी, जिस मेम्ब्रेन से ये सेल ऑर्गेनेल बाउंडेड है उस मेम्ब्रेन को बोलते हैं हम लोग टोनोप्लास्ट, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है कि एनिमल के एनिमल के अंदर में, एनिमल सेल के अंदर में ये जो वैक्यूल होता है वो छोटा होता है और ज्यादा होता है, बहुत ज्यादा मात्रा में रहेगा लेकिन साइज में जो है वो छोटा रहेगा। वही अगर हम लोग बात करते हैं प्लांट के अंदर में तो वो सिंगल वैक्यूल होगा, लेकिन बड़ा वैक्यूल होगा। हो सकता है कि लगभग लगभग वो जो है आपका सेल का 90 परसेंट भाग भी कवर किया हुआ हो सकता है। जैसे कि आप लोग देख रहे हो कि यहाँ पर एक सेल के अंदर में यहाँ पर एक वैक्यूल को दिखाया गया है, जो कि देख सकते हो कि सेल का मेजर पार्ट कवर किया हुआ है। देख सकते हो कितना ये बड़ा है और बाकी जितने भी दूसरे सेल ऑर्गेनेल है वो कितने इसके तुलना में, इसके कंपेयर में छोटे हैं। जैसे कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पर जो है माइटोकॉन्ड्रिया दिखाया हुआ है, ठीक है, या फिर दूसरे स्ट्रक्चर दिखाए हुए हैं जितने भी, ये सभी छोटे छोटे हैं, जबकि वैक्यूल जो है बहुत ही बड़ा है। ये एक प्लांट सेल के अंदर में दिखाया हुआ है, ठीक है। अब नेक्स्ट ध्यान दो इसके काम के बारे में। तो इसका काम क्या होता है? इसका काम होता है कि ये जो है अपने ओस्मोटिक प्रेशर को सेल के अंदर में मेंटेन करता है और साथ ही साथ जो टॉक्सिक मेटाबॉलिक प्रोडक्ट्स होते हैं उनको वो स्टोर करके रखता है। तो ये इसका दो मेन काम है। एक काम है सेल के अंदर में ओस्मोटिक प्रेशर को बरकरार रखना और दूसरा काम है मेटाबॉलिक प्रोडक्ट्स जो है उनको स्टोर करना टेम्परली, ठीक है। तो इस तरीके से आज का जो चैप्टर है वो कंप्लीट होता है। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को समझ में आ गया है। चलिए किसी ने कुछ बोला है समझ लेते हैं। सर साउंड नहीं आ रहा है। ओके, अगर साउंड नहीं आ रहा है तो आप लोग जो है इसको यूट्यूब पे देख लेना। अभी जो है टॉपिक्स ये सारे कवर किए जा चुके हैं। किसी का कोई भी क्वेश्चन है तो आप लोग जो है अभी पूछ सकते हो और क्वेश्चन आंसर अभी जो है मैं व्हाट्सएप पे आप लोगों को भेज देता हूँ। आप लोग वहां पर जा करके और क्वेश्चन मतलब उसको डाउनलोड कर, मतलब कि उसको जो है लोड करके और फिर जो है उन सभी क्वेश्चन आंसर कर लीजिए। कल संडे है और फिर सॉरी कल सैटरडे है, तो कल सैटरडे को आप लोग बना करके और शाम के वक्त आप लोग मुझे भेज देंगे, ताकि एक्चुअली जब बना लेते हो तभी भेज देना, ठीक है। और फिर आ, मैं चेक करके आप लोगों को संडे तक मैं प्रोवाइड कर दूंगा, भेज दूंगा। हम तो ग्रुप में नहीं है, तो ग्रुप में नहीं हो तो ठीक है ना, अच्छी बात है।